स्वागत है आपका एक बार फिर DESH RAG में और शुरू करते हैं कविताओं का दौर। और अब हमारे बीच कविता के एक टीचर हैं, शिक्षक। वो सिर्फ कविता पढ़ते नहीं है, कविता पढ़ाते हैं। वो सिर्फ पढ़ते नहीं है, वो पढ़ाते हैं। जब वो पढ़ाते हैं तो हम उनसे कविता पढ़ते हैं, हम उनसे कविता सीखते हैं। वो कविता कवि हैं, कविता के टीचर हैं, शिक्षक हैं। संदीप, बहुत बहुत स्वागत मित्र संदीप शजर जी, कविता का टीचर।
samachar plus के तमाम दर्शकों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं इन चार पंक्तियों के साथ देना चाहता हूं कि दिल ये बेताब है आभार जताने के लिए, दिल ये बेताब है आभार जताने के लिए, आओ दिल के सभी उद्गार उन्हें भेंट करें। दिल ये बेताब है आभार जताने के लिए, आओ दिल के सभी उद्गार उन्हें भेंट करें। जिनकी गर्दन पे थे सर अहले वतन के यारो, जिनकी गर्दन पे थे सर अहले वतन के यारो, पर्व गणतंत्र के गलहार उन्हें भेंट करें। जिनकी गर्दन पे थे सर अहले वतन के यारो, पर्व गणतंत्र के गलहार उन्हें भेंट करें। हम कविता लिखते हैं, प्रेम, हास्य, वीर, तमाम रसों में कविता लिखते हैं, लेकिन जब हमें लेखनी का कर्ज चुकाना होता है तो तब हम वीर रस में कविता लिखते हैं, देशभक्ति की कविता लिखते हैं। तब मैं पंक्तियां पढ़ना चाहता हूं कि देशभक्ति की मशाल दिल में जला के आज भगत सुभाष की जवानी लिखने लगे। कि देशभक्ति की मशाल दिल में जगा के आज भगत सुभाष की जवानी लिखने लगे। और खुशी खुशी भेजे लाल माताओं ने देश हेतु उनके प्रताप की कहानी लिखने लगे। तो गोरे गोरे आतताइयों को जो जवाब दिया, कैसे कैसे जिया काला पानी लिखने लगे। और लेखनी के फर्ज को निभाने हेतु सैनिकों की साहसी निडर कुर्बानी लिखने लगे।
रानी लिखने लगे। हाँ बढ़िया है, बढ़िया है।
लेखनी के फर्ज को निभाने हेतु सैनिकों की साहसी निडर कुर्बानी लिखने लगे। ये क्यों लिखना पड़ता हमें कि चाहे निज जीवन में प्रेम, क्षमा, धैर्य, विनय धारिये सुगुण और संतोष कीजिए।
जी। हम्म।
कि चाहे निज जीवन में प्रेम, क्षमा, धैर्य, विनय धारिये सुगुण और संतोष कीजिए।
लो शांति की उपासना का लक्ष्य साधने के लिए, शांति की उपासना का लक्ष्य साधने के लिए यदि है ज़रूरी खुलकर रोष कीजिए। राष्ट्रभक्ति का पराग फैला चहूं और यहाँ खुद को सुवास में ही मदहोश कीजिए। कि राष्ट्रभक्ति का पराग फैला चहूं और यहाँ खुद को सुवास में ही मदहोश कीजिए। और हो प्रतीत यदि बात सत्य कह रहा हूँ मैं, कि हो प्रतीत यदि बात सत्य कह रहा हूँ मैं, तो खुलकर वंदे मातरम घोष कीजिए।
वंदे मातरम वंदे मातरम।
बोले वंदे मातरम।
बढ़िया है।
कि राष्ट्रभक्ति भावना के, राष्ट्रभक्ति भावना से ओत प्रोत दिल लिए, DESH RAG दुंदु भी बजाने आ गया हूँ मैं।
हम्म।
कि राष्ट्रभक्ति भावना से ओत प्रोत दिल लिए, DESH RAG दुंदु भी बजाने आ गया हूँ मैं। कि राष्ट्रभक्ति भावना से ओत प्रोत दिल लिए, DESH RAG दुंदु भी बजाने आ गया हूँ मैं। और रंग ये बसंती, भगत सिंह वाला रंग, कि रंग ये बसंती कभी चढ़ के ना उतरेगा, आत्मा में आपकी चढ़ाने आ गया हूँ मैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो काव्य प्रेमी सुधी श्रोता आपके समक्ष यहाँ उद्गार दिल के सुनाने आ गया हूँ मैं। कि काव्य प्रेमी सुधी श्रोता आपके समक्ष यहाँ उद्गार दिल के सुनाने आ गया हूँ मैं। और शब्द अर्थ भाव पुष्प, शब्द अर्थ भाव पुष्प काव्य में सहेजे हैं जो इन गुलदानों में सजाने आ गया हूँ मैं। शब्द अर्थ भाव पुष्प, बहुत शुक्रिया।
जय हो।
शब्द अर्थ भाव पुष्प काव्य में सहेजे हैं जो इन गुलदानों में सजाने आ गया हूँ मैं।
बहुत बढ़िया।
मैं ये जो आज़ादी हमें प्राप्त हुई, जो गणतंत्र हमारा बना, ऐसे ही नहीं बन गया। तब मैं चार पंक्तियां कहता हूं कि राखियों के बदले जिनको बेड़ियां अच्छी लगी, राखियों के बदले जिनको बेड़ियां अच्छी लगी, क्या करें वरमाल का जब फांसियां अच्छी लगी।
क्योंकि बदले
राखियों के बदले जिनको बेड़ियां अच्छी लगी, क्या करें वरमाल का जब फांसियां अच्छी लगी। और शम्मा आज़ादी की रोशन क्यों ना होती जब उन्हें, शम्मा आज़ादी की रोशन क्यों ना होती जब उन्हें, तेल सांसों का बदन की बातियां अच्छी लगी।
वाह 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 वाह, जय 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 हो।
देशभक्ति की कविता, हमारे राहुल जी ने पाकिस्तान का जिक्र किया और मेरा ये मानना है देशभक्ति की कविता पाकिस्तान और कश्मीर के बिना पूरी नहीं होती है। लेकिन मैं गज़ल का विद्यार्थी हूं तो मैं इशारे में बात करता हूं, सुनिएगा कि प्यार ममता की सदा उगती रही केसर यहाँ,
जी।
हम्म।
प्यार ममता की सदा उगती रही केसर यहाँ, भाईचारे की ज़मीं फिर क्यों हुई बंजर यहाँ।
हम्म।
और दोस्ती की राह में जब जब कदम आगे बढ़े, दोस्ती की राह में जब जब कदम आगे बढ़े, हर कदम पत्थर मिले और पीठ पर खंजर यहाँ, हर कदम पत्थर मिले और पीठ पर खंजर यहाँ।
जर मिले।
चार पंक्तियाँ और पढ़ता हूँ और अपनी बात समाप्त करता हूँ।
जी। जी।
और वो चार पंक्तियाँ मैं इसलिए आज से पढ़ना चाहता हूँ कि अभी जिक्र किया गया कि अगर हम स्वतंत्र हुए और हम स्वतंत्रता के बाद, आज़ादी के बाद अपने को सुरक्षित महसूस कर पाते हैं तो एक हमारे सैनिकों की बदौलत। लेकिन हमारे नेता क्या करते हैं?
जी।
नेता ये करते हैं कि वो अपना क्रेडिट लेना चाहते हैं हमारे सैनिकों से क्रेडिट। कोई कहता है स्ट्राइक हमने की है, कोई कहता है हमने पहले की थी, कोई कहता है मुझे सबूत चाहिए। लेकिन हमारी देश की जनता क्या कहती है, वो चार पंक्तियाँ पढ़ के अपना स्थान लेता हूँ। देश की जनता क्या कहती है?
जी। जी।
वो कहती है कि हर श्वास में है विश्वास देशवासियों को, हर श्वास में है विश्वास देशवासियों को, चाहे आन बान और शान सौंप दीजिए।
हम्म। वासियों को। हम्म।
कि हर श्वास में है विश्वास देशवासियों को, चाहे आन बान और शान सौंप दीजिए।
बान और शान सौंप दीजिए।
और अनुपम वर्षों से पोषित है भारतीय संस्कृति सभ्यता महान सौंप दीजिए।
दीजिए वाह।
कि सौंप दीजिए जी मात भारती की अस्मिता को, सौंप दीजिए जी मात भारती की अस्मिता को, जल थल और आसमान सौंप दीजिए।
शान सौंप दीजिए।
कि सौंप दीजिए जी मात भारती की अस्मिता को, जल थल और आसमान सौंप दीजिए।
सौंप दीजिए।
और देश की अखंडता को आँच नहीं आने देंगे, सैनिकों के हाथ में कमान सौंप दीजिए।
हिंद
गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत धन्यवाद।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई। संदीप भाई, बहुत बढ़िया। मैंने पहले ही कहा था कि देखिए, संदीप सिर्फ़ एक कवि नहीं है, टीचर हैं, कविता के शिक्षक हैं ये। ये सिर्फ़ कविता सुनाते नहीं है, गढ़ते हैं, कविता पढ़ते नहीं है, कविता पढ़ाते भी हैं हम तमाम लोगों को। बहुत बढ़िया भाई संदीप शजर जी, आ, बहुत बढ़िया। देखिए, मैं तो हमेशा युद्ध के विरुद्ध ही रहा हूं, क्योंकि मेरा अपना मानना है किसी भी युद्ध ने समाधान नहीं दिया। भारतीय मानस में हम सबसे बड़ा युद्ध मानते हैं धर्म युद्ध, महाभारत का युद्ध।
लेकिन महाभारत के युद्ध ने क्या समाधान दिया? क्या द्रौपदियां सुरक्षित हो गईं? क्या भाइयों के बीच बंटवारे का संकट खत्म हो गया, उसकी लड़ाइयां खत्म हो गई? युद्धों ने कोई समाधान नहीं दिया। पाकिस्तान से तकरीबन घोषित अघोषित छह युद्ध हम लोग लड़ चुके हैं, घोषित अघोषित।
जी जी।
क्या समस्या खत्म हो गई? वो तमाम समस्याएं बढ़ती गई। महाभारत से लेकर करगिल वॉर तक और उसके बाद जो कुछ भी हुआ, वो तमाम समस्याएं बढ़ी, कम नहीं हुई। तो युद्धों ने किसी समस्या का समाधान कभी नहीं दिया है। अमूमन युद्धों से समस्याएं बढ़ी हैं। हम तो बुद्ध के लोग हैं, हम क्यों युद्ध के साथ खड़े हों? तो मैं हमेशा युद्ध के विरुद्ध रहा हूं और मेरा अपना मानना है कि प्रेम से जो मसले हल हो सकते हैं, आप महाभारत से लेकर अब तक के तमाम युद्धों से वो मसले हल नहीं कर पाए।
जी। जी, स्वागत।
सही।
आप वो मसले हल नहीं कर पाए, प्रेम से जो मसले आप हल कर सकते हैं। और मैंने पहले ही कहा था कि देखिए, चाहे जितने लोग हों, मैं अपनी कविता के लिए समय निकाल ही लूंगा। <laughs> तो मैंने अपनी कविता के लिए समय निकाल लिया है। और ये एक पैगाम है, मोहब्बत का पैगाम, प्यार का पैगाम। मैं फिर कहूंगा, युद्धों से समस्याएं कभी हल नहीं हुई हैं, लेकिन प्यार से आप समस्याएं सुलझा सकते हैं। तो शुरू करूं?
जी
जी स्वागत स्वागत।
अनुमति है?
बिल्कुल।
मैं कागज़ देख के पढ़ता हूं, जहां कहीं भी जिस मंच पर मैं गया हूं, आप लोगों ने भी गौर किया होगा कि मैं देख के पढ़ता हूं, क्योंकि मेरी स्मृति उतनी अच्छी नहीं है जितनी कि आप लोगों की है।
जी।
और अब ये अलग-अलग दावे हैं कि किसकी स्मृति कितनी अच्छी है। हमें तो एक बूढ़े चौकीदार मिले थे, वो बता रहे थे कि उनकी स्मृति दुनिया में सबसे ज़्यादा अच्छी है। ये चौकीदार जी ने कहा था, उनकी स्मृति दुनिया में सबसे ज़्यादा अच्छी है।
अच्छा, स्मृति ईरानी,
तो मुझे तो, मुझे तो, मुझे तो कागज़ देख के ही पढ़ना पड़ता है, मेरी स्मृति उतनी अच्छी नहीं है, मेरी स्मृति उतनी अच्छी नहीं है।
स्मृति ईरानी, वाह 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 वाह।
हाँ, हालांकि मेरी एक ही पत्नी है और वो कहती है कि नहीं आपकी स्मृति भी अच्छी है, लेकिन मुझे कागज़ देख के पढ़ना पड़ता है। तो एक कविता है, कोई उनसे मेरा पैगाम कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे।
हम्म।
हाँ
कोई उनसे मेरा पैगाम कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे। जो बात कही जाती दिल से, कहते हैं चार नयन मिलके। जो बात कही जाती दिल से, कहते हैं चार नयन मिलके।
हाँ क्या बात है,
वो बात कोई खुलेआम कह दे, नैनों की
आहा, जय हो।
वाह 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 वाह
भाषा आम कर दे। वो बात कोई खुलेआम कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे।
कुछ किस्से पुराने भूले हम, कुछ किस्से पुराने भूले वो, कुछ किस्से पुराने भूले हम, कुछ किस्से पुराने भूले वो, जो कहना है दोनों सरेआम कह दे,
हम्म।
आ क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह,
नैनों की भाषा आम कर दे, जो कहना है दोनों सरेआम कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे। कोई बोझ न मन का ढोना हो, कोई बोझ न मन का ढोना हो, चुपके चुपके ना रोना हो, कोई बात न अटकी रह जाए, कोई याद न भटकी रह जाए, उसके मन में मेरा कोई कोना हो, मेरे दिल में उसका कोई कोना हो, कोई उनसे मेरी मुस्कान कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे,
हम्म। बढ़िया है। बहुत सही।
क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह
कोई उन कोई उनसे मेरी मुस्कान
कोई उनसे मेरी मुस्कान कह दे।
वाह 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 वाह,
कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे। अब ये प्रेम है क्या? हम अब प्रेम को किस नजरिए से देखते हैं और क्या वजह है कि लोग अचानक लाठी लेके खड़े हो जाते हैं जैसे ही प्रेम की बात कर दो। अरे नफरत के खिलाफ लाठी लेके खड़े हो जाइए ना, प्रेम के खिलाफ क्यों खड़े होते हैं लाठी लेके? प्रेम की जरूरत है, नफरत से आप कुछ नहीं जीत सकते, नफरत से कुछ नहीं जीत सकते, क्योंकि महाभारत की जीत अगर आप पांडवों की समझते हैं तो जाके उस अर्जुन से पूछिए, उस अर्जुन से पूछिए जिसने अपना जवान बेटा उस युद्ध में खोया था, वो जीत कैसी लगी होगी उस
सही बात सही बात।
क्या बात है, क्या
अर्जुन को, कैसी लगी होगी? और फिर पांडव तब, अ, अ, क्यों नहीं, अ, राजपाट करने को बैठे, क्यों सब कुछ त्यागना पड़ा? वो जीत नहीं थी, सब खो चुके थे, मामा, फूफा, मौसा, गुरु, चाचा, सारे रिश्तेदार सब खो दिया आपने उस युद्ध में। और अभिमन्यु जैसा होनहार बेटा जिस अर्जुन ने खोया हो, जाके पूछिए ना वो जीत कैसी लगी होगी और कौन सा मुंह लेके वो अपनी पत्नी के पास गए होंगे
जी। हम्म सही।
उस रण में अभिमन्यु को खो के। तो उस नफरत के खिलाफ खड़े होइए, प्रेम के खिलाफ मत खड़े होइए। तो प्रेम क्या है? मेरा अपना एक नजरिया है, प्रेम क्या है?
जी।
ये प्रेम पवित्र गंगा जल है, दिल से जानो ये निश्चल है। ये प्रेम पवित्र गंगा जल है, दिल से जानो ये निश्चल है। पावन रिश्तों की कहानी है, खुशबू सी उड़ के आनी है। भक्ति के भावों से पनपी, नैनों से बहता पानी है। बस इतना कोई एहसान कर दे, कोई उनसे मेरा पैगाम कह दे, कोई उनसे मेरा पैगाम कह दे, नैनों की भाषा आम कर दे।
वाह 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 वाह।
मैं फिर कहूंगा कि मैं युद्ध के विरुद्ध हूं और, अ, युद्ध किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता, युद्ध किसी भी समस्या को खत्म नहीं कर सकता।
हम्म।
युद्धों ने हर दौर में समस्याएँ बढ़ाई ही बढ़ाई हैं, इसलिए इस युद्ध के खिलाफ खड़े होइए। अवनीश त्रिपाठी को एक बार फिर मैं कहूँगा मंच पर आए। और अवनीश, एक आग्रह, आपको जो सुनाना हो सुनाइए, आपको पूरी आज़ादी है, लेकिन एक आग्रह मेरी तरफ से है और बड़े भाई का आदेश भी आप समझ लीजिए कि हमें सुनना है, लाल वाला पीले में था, पीला वाला नीले में था।
जैसा कि आपने बोला कि एक छंद के लिए आदेश किया है, दरअसल था क्या कि जब तीन राज्यों में हारी भाजपा तो सवाल ये उठे कि हाँ हर बार ईवीएम खराब होती थी, इस बार जीत गए तो ईवीएम को एक सर्टिफिकेट मिल गया कि हाँ ईवीएम में कोई खराबी नहीं है। तो मेरा, मुझे अंदर से खबर एक मिली कि क्या बात हुई थी, भाजपा वाले क्या कह रहे हैं। ख्वाब जो भी देखे हमने हवा में यार उड़ गए, जीत के द्वार जाना था हार के द्वार मुड़ गए, बचाने को तो ईवीएम हमें बचा तो लेती, पर कर रहे थे सेटिंग जब हम तो उल्टे तार जुड़ गए, कर रहे थे।
वाह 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 वाह।
अब देखिए, अब जिसके लिए बोल रहे थे स्पेशली आप, उसकी डांट लगी, जिसको सेटिंग करने का ठेका मिला था और नहीं गलत तार जोड़ दिया उसने, तो उसको डांटा आला कमान ने। कोई भी फर्क नहीं कौन कैसा काम करे, करे वो विकास या कि रहे वो घोटाले में, तेरी एक छोटी सी नादानी ने हरा दिया है, सरकार पड़ गई गड़बड़ झाले में। सेटिंग तू भूला कैसे कि तार कैसे जोड़ने थे, अकल नहीं क्या तेरे ऊपर के माले में। अरे काला वाला नीले में था, नीला वाला पीले में था, पीला वाला लाल में था, लाल वाला काले में।
क्या बात है, वाह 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 वाह।
बात, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार।
अभी आप नमिता जी से कह रहे थे ना मौजू रचना, अब मौजू में से सुनिए, देखिए तस्वीर बिल्कुल बदल गई, जो पिछली साल था वो इस साल नहीं है। वो कहते हैं ना कि लेकिन ये क्या बताएं कि हाल दूसरा है, अरे वो साल दूसरा था, ये साल दूसरा है। सुनिए, अभी गठबंधन हुआ है सपा बसपा का उत्तर प्रदेश में। पत्रकारों ने अखिलेश जी से पूछा कि अगर मायावती प्रधानमंत्री पद के लिए दावा पेश करेंगी तो आप समर्थन दोगे? तो उन्होंने गोलमोल जवाब दे दिया। यही बात जब मायावती ने डायरेक्ट अखिलेश से पूछी कि कंफर्म तो किया जाए, क्या मन में है, अब उन्होंने सवाल किया तो अखिलेश जी का आप जवाब सुनिए। बुआ जी आइए मिलकर बनाए घोंसला हम तुम, बुआ जी आइए मिलकर बनाए घोंसला हम तुम, बढ़ाएंगे सदा एक दूसरे का हौसला हम तुम। रही जो बात पीएम की तो पहले जीतने तो दो, बची जो बात पीएम की तो पहले जीतने तो दो, बाद में गेस्ट हाउस में करेंगे फैसला।
अरे
बाद में गेस्ट हाउस
वाह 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 वाह
ले गए यार, बहुत
में करेंगे फैसला।
क्या बात।
अच्छा, यही बात मोदी जी से भी पूछी गई कि साहब इतने प्रधानमंत्री के दावेदार पैदा हो रहे हैं, आपको इसमें क्या, आपको क्या लगता है कि क्या होगा आगे चल के?
देखिए।
तो मोदी जी इस बात से बड़े बड़े शांति से बैठे हुए, उन्हें कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि एक बार उनका पहले भी सामना हो चुका है। मैं बताऊंगा कैसे इस तरीके की स्थिति से, और वो सक्सेस हुए थे। सुनिए मोदी का क्या कहना है इस गठबंधन के बारे में कि पीएम का ख्वाब जो सजोए बैठे, पीएम का ख्वाब जो सजोए बैठे सारे दल आपस में उलझी कहानी बन जाएंगे, आपस में उलझी कहानी बन जाएंगे।
वाह।
और खुद का जो मान रहे अमिताभ जैसा कद, सब अपनी होड़ में लगे कि कौन ज्यादा ऊंचा है, खुद का जो मान रहे अमिताभ जैसा कद, हार कर सारे असरानी बन जाएंगे, हार कर सारे असरानी बन जाएंगे।
वाह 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 वाह
मोदी बोले हवा जब चलाएंगे अमित शाह, मोदी बोले हवा जब चलाएंगे अमित शाह, बर्फ के गोले हैं ये पानी बन जाएंगे। और अंतिम समय में कोई ऐसा दाव फेंकूंगा मैं, अंतिम समय में कोई ऐसा दाव फेंकूंगा मैं, देखना ये सारे आडवाणी बन जाएंगे, देखना ये सारे आडवाणी,
वाह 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 वाह
बहुत बढ़िया भाई, बहुत बहुत खूब।
देखना ये सारे आडवाणी बन जाएंगे। एक बहुत आम जो हम लोग देखते हैं ना, आपको लगेगा कि आपने भी लिखा है, आपने भी लिखा है, सब कोई भी आम आदमी लिख सकता है। हम लोग जो बसों में देखते हैं, ये मैं दरअसल आ रहा था तो मुझे बस में बातचीत के दौरान मुझे जो महसूस हुआ मैंने उसको लिखा कि क्या बातचीत होती है। आम पब्लिक होती है ना, वो तथ्यहीन बातें करती है लेकिन आंकड़ों के साथ करती है। क्यों, कहाँ से आते हैं आंकड़े, सुनिए क्या कह रहे हैं। भाजपा ही बोला कुछ भी हो किंतु मोदी जी ने Bharat को नौवें नंबर पे पहुंचाया है। भाजपा ही बोला कुछ भी हो किंतु मोदी जी ने Bharat को नौवें नंबर पे पहुंचाया है। तो कांग्रेसी बोला किस लिस्ट का है नंबर ये, किस चीज में आए? तो कांग्रेसी बोला किस लिस्ट का है नंबर ये, बोला ये तो पता नहीं व्हाट्सएप पे आया है। तो कांग्रेसी, अच्छा व्हाट्सएप तो कांग्रेस वाले भी चलाते हैं, तो उसने भी एक आंकड़ा प्रस्तुत किया उसी आंकड़े में। तो कांग्रेसी बोला तुझे मैसेज मिला अधूरा, तो कांग्रेसी बोला तुझे मैसेज मिला अधूरा, देख मेरे व्हाट्सएप पे पूरा पूरा आया है। उसी लिस्ट में थे हम पहले ही तीसरे पे, मोदी जी ने नौवे पर नीचे खिसकाया है।
अरे वाह,
क्या बात है, क्या
उस लिस्ट में थे हम
बहुत बढ़िया।
बात है, वाह वाह
पहले ही तीसरे पे, मोदी जी ने। एक अंतिम आपको SUBHKAMNAYE देते हुए अंतिम एक छंद रखना चाहता हूँ। चुनाव आने वाले हैं, मेरे मन में क्या इच्छा है, किस तरीके की सरकार होनी चाहिए आप लोग डिसाइड करेंगे, किस तरीके की सरकार नहीं होनी चाहिए मेरे मन में क्या है सुनिए। दिन भर हमें जो आए दिन बयानबाजी होते हुए मिलती है, आशीष भैया बैठे हुए हैं, आपको समर्पित करता हूँ। जो बयानबाजी होती है कहीं ना कहीं मेरे विचार आपके मिलेंगे।
स्वागत है भाई, स्वागत है।
कैसी सरकार नहीं चाहिए सुनिए।
बार बार जो विचार करे मन तार तार, सच कहता हूँ वो विचार नहीं चाहिए।
वाह।
और द्रौपदी का एक व्यंग फल विकराल हुआ, फिर एक बार वो संहार नहीं चाहिए। अर्थहीन बातों से अनर्थ करें अर्थ का जो, अर्थहीन बातों से अनर्थ करें अर्थ का जो, असमर्थ ऐसे संस्कार नहीं चाहिए। और कोई शब्द ज्ञान नहीं, वाणी पे विराम नहीं, ऐसे मंत्रियों की सरकार नहीं चाहिए, ऐसे मंत्रियों की सरकार नहीं चाहिए।
क्या बात है, क्या बात।
एक बार फिर से अवनीश त्रिपाठी की ओर से आप सभी लोगों को, पूरे भारतवासियों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।
और अब संदीप भाई को कहूँगा, संदीप शजर आप मंच पर आए।
हमारी आज़ादी हुई, हमारा गणतंत्र आया, तो हमारे जो शहीदों ने, हमारे जो आज़ादी के सेनानियों ने जो काम किए, आज के नेता उसके उलट करते हैं। आज के नेता उनके प्रतीकों का इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन उनकी भावनाओं पर ध्यान नहीं देते। मैंने एक क्षणिका कहने की कोशिश की, सुनिएगा कि सुनो बापू, तुम्हें झुठलाने की हिम्मत नहीं थी। सुनो बापू, तुम्हें झुठलाने की हिम्मत नहीं थी, तो यूं किया है, तुम्हारा चश्मा ले लिया है। सुनो बापू, तुम्हें झुठलाने की हिम्मत नहीं थी, तो यूं किया है, तुम्हारा चश्मा ले लिया है। और अब वो सब दिखता है जो हम देखना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं, क्योंकि चश्मा तुम्हारा है, नजर हमारी है और नजरिया भी।
गहरी बात, बहुत गहरी।
चार पंक्तियां और कहता हूं कि आजादी के बाद रहनुमाओं ने, रहबरों ने क्या क्या किया कि मां तेरी खुशियों की किलकारी पे मिट्टी डाल दी, मां तेरी खुशियों की किलकारी पे मिट्टी डाल दी, रहबरों ने अपनी आजादी पे मिट्टी डाल दी। रहनुमाओं, फिर प्रतीक का इस्तेमाल करता हूं कि रहनुमाओं ने वतन का चरखा थामा शौक से, रहनुमाओं ने वतन का चरखा थामा शौक से, हाँ मगर बापू तेरी खादी पे मिट्टी डाल दी। तो हमारे रहनुमाओं को, रहबरों को गणतंत्र का असली मतलब समझना पड़ेगा, तभी हमारा गणतंत्र सफल हो सकता है। मैं आप सबको गणतंत्र दिवस की पुनः शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
कविता के शिक्षक हैं, ये टीचर हैं कविता के। कितनी गहरी बात अपनी चार लाइन में आप कह जाते हैं, बहुत बड़ी खासियत है आपकी। संदीप भाई, संदीप शजर जी की बहुत बहुत बड़ी खासियत है ये। और अब एक रचना अगर आप लोग झेल पाए तो मैं भी सुना दूं।
जी स्वागत, स्वागत।
झेल लेंगे? लोग मुझे झेलने को तैयार है, बताइए। मुझे लगता है लोग मुझे झेलने को तैयार नहीं है।
हाँ सहिष्णु है लोग। लोग कहते हैं असहिष्णुता। बताइए कितने सहिष्णु लोग हैं कि मेरी कविता भी सुनने को तैयार हैं और ऐसी कविता जो मैं गाता हूँ और ये जानते हुए भी कि मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है, मुझे गाना नहीं आता है।
वाह वाह वाह।
और मैं गाता हूँ, आप सुनते हैं। तो एक छोटी कविता है, शुरू करता हूँ।
स्वागत स्वागत।
दो नयन मिले, दो दिल धड़के, दो भौरों का गुनगुन गान हुआ।
हम्म।
वाह वाह।
दो नयन मिले, दो दिल धड़के, दो भौरों का गुनगुन गान हुआ। जो राधा की भक्ति समझ गया वो मीरा का विषपान हुआ।
हाँ।
अरे संगम की ऐसी धारा का ये गंगा जमुना सा पानी है। जब से धरा गगन है ये, तब की ये अमर कहानी है, तब की ये अमर कहानी है।
वाह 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 वाह।
जब फूल खिले उपवन में तो जब धानी मंजरियाँ इठलाई थी, जब प्रेम पद स्पर्श पाकर हो जीवित अहिल्या इतराई थी। धरती की प्यास बुझाने को जब से गगन धाम में पानी है। अरे जब से धरा गगन है ये, तब की ये अमर कहानी है, तब की ये अमर कहानी है।
अमर कहानी है वाह।
क्या बात क्या बात है, वाह वाह।
अब ये प्रेम शुरू कहाँ से हुआ?
हम्म।
आपको लगता है कि इस युवा पीढ़ी ने प्रेम किया है? नहीं, आपने नहीं किया था क्या? मैं बुज़ुर्गों से पूछ रहा हूँ। और क्या आपके बुज़ुर्गों ने नहीं किया था? प्रेम शुरू कहाँ से होता है? अब इसकी बात करेंगे। बादल सागर से शुरू हुई आदम हवा का रूप लिया।
वाह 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 वाह।
वाह वाह वाह।
वाह। वाह।
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। बादल सागर से शुरू हुई आदम हवा का रूप लिया। राधा के नयनों से टपकी जैनब अबुल ने रोक लिया। खुसरो के सपनों में आई लैला मजनू की बलिदानी है।
हम्म।
वाह।
अरे जब से धरा गगन है ये, तब की ये अमर कहानी है,
बहुत बढ़िया।
वाह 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 वाह।
तब की ये अमर कहानी है।
हम्म।
और अब प्रेम आप अपने अपने हिसाब से करते होंगे, आपका अपना नज़रिया होगा प्रेम को लेकर। लेकिन आप सभी लोगों के लिए, नौजवान साथियों के लिए प्रेम का मतलब चार लाइन में कार्यक्रम समाप्ति की ओर है। पथिक प्रेम का तुम बनना, संयम की गरिमा साथ रहे, नफरत का सागर सूखेगा, बस हाथों में तेरा हाथ रहे।
हाथ रहे।
वाह।
अरे पथिक प्रेम का तुम बनना, संयम की गरिमा साथ रहे, नफरत का सागर सूखेगा, बस हाथों में तेरा हाथ रहे। कलियों पर भौरों का दीवानापन जीवन की असल निशानी है। अरे जब से धरा गगन है ये, तब की ये अमर कहानी है, तब की ये अमर कहानी है, तब की ये अमर कहानी है।
मातरम।
मातरम।
मातरम मातरम। और इसी के साथ आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस शानदार कवि सम्मेलन को सुनने के लिए। samachar plus परिवार की तरफ से, मंच पर मौजूद अपने तमाम कवि मित्रों की तरफ से आप सभी लोगों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत SUBHKAMNAYEं, बधाइयां। वंदे वंदे, नमस्कार।
मातरम मातरम।